दोस्तों, जब आप आगे बढ़ जाते हो ना तो आपके पीछे लगने वाले लोग भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड कुछ ऐसा ही हो रहा है दोस्तों मेरे साथ। मैं जो है जो भी अपलोड कर रहा हूँ इस वक्त, मुझे एक ना एक छोटा सा छोटा इशू उठाकर मेरे अगेंस्ट कुछ ना कुछ कहा जा रहा है, कुछ ना कुछ कमेंट किया जा रहा है। मतलब जिस तरह से हो सके वो लोग कोशिश ये कर रहे हैं कि मैं YouTube छोड़ के चला जाऊँ, मैं ये मान लूँ कि मैंने YouTube में आके गलती कर लिया। दोस्तों, ये जो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो खुद कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ दूसरों के पीछे लग सकते हैं। जब मैं YouTube में आया था तब ये लोग कुछ ज़्यादा ही शायद मतलब सोच रहे थे कि ये कर लेंगे वो कर लेंगे, लेकिन एंड में वो कर कुछ नहीं पाए एंड मेरा चैनल आगे आ गया एंड ये चीज़ उनसे हजम नहीं हो रही है। अब वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरह से मुझे दबाया जाए, मुझे डाउन किया जाए, मुझे डीमोटिवेट किया जाए। दोस्तों, मैं जो भी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उस वक्त मतलब हर एक वीडियो में दोस्तों एक ना एक इशू निकाला जा रहा है एंड उसके अगेंस्ट कमेंट किया जा रहा है। दोस्तों, अगर आपको याद होगा जो मुझ मेरे साथ जो पहले से जुड़े हैं, जो कॉपी पेस्ट वाले कंटेंट जो है के कॉपी पेस्ट करके आप अर्निंग कर सकते हो, ये कर सकते हो, उसके रिगार्डिंग दोस्तों चाहे वो Facebook की बात करो चाहे YouTube की बात करो, उसके रिगार्डिंग दोस्तों पहला चैनल मेरा ही था। मैंने इस टॉपिक को निकाला था एंड इसकी वजह से मेरे चैनल पर जो था स्टार्टिंग में बहुत अच्छा रीच मिल गया था। बाद में सबने इसको कॉपी किया, लेकिन जो ओरिजिनल आईडी था वो मतलब आइडिया था वो मेरा ही था कि इसके रिगार्डिंग एक चैनल भी बन सकता है। कुछ वीडियो जरूर बने थे उसके पहले, लेकिन एक चैनल इसके रिगार्डिंग बन सकता है, ये जो आइडिया था वो मेरा ही था। दोस्तों, इंडिया में अगर Facebook के रिलेटेड वीडियोस बनाने की बात करें कि Facebook में ग्रो कैसे किया जाए वगैरह वगैरह, तो उसमें से सबसे पहला जो वायरल चैनल था, जो सबसे ज्यादा ट्रस्टेड चैनल था, वो मेरा ही था। एंड उसके बाद लोगों ने Facebook पर वीडियो बनाना स्टार्ट किया। एंड यही रीजन है कि मैंने बहुत चीजें पहले पहले मतलब इंडिया में लाया था। Facebook पर मुझसे पहले भी वीडियोस बनाते थे, पाकिस्तान के कुछ लोग हैं जो वीडियोस बनाते थे, काफी अच्छा वीडियोस बनाते थे, लेकिन इंडिया में दोस्तों ऐसा वीडियो बनाने वाला कोई भी नहीं था। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, जो पाकिस्तान से वीडियोस बनाते थे उनसे बहुत कुछ सीखा एंड फिर उसको अप्लाई किया एंड फिर वहां से जब मैंने अर्निंग किया तो इंडिया में ऐसा चैनल बनाया जहां पर मैंने आपको सिखाया कि आप किस तरह से कॉपी पेस्ट करके अर्निंग कर सकते हो। एंड फिर मैंने ये भी चीज मतलब कुछ चीजें और इंप्रोवाइज किए कि, कि किस तरह से आप क्या कर सकते हो, कुछ टॉपिक्स आपके लिए लाए, जिसकी वजह से मेरे चैनल पर जो ग्रोथ था दोस्तों उस टाइम पर इंसेन था, काफी ज्यादा ग्रोथ उस टाइम पर हुआ था। लेकिन इस वक्त जो है कंपटीशन ज्यादा है तो वो मतलब उस लेवल का ग्रोथ नहीं है। लेकिन मैं इसका मतलब मुझे इसका कोई खेद नहीं है कि मैं जिस टॉपिक को लेकर आया था तुम इस पर वीडियो क्यों बना रहे हो, तुम आपको क्या प्रॉब्लम है, आप जिस कंटेंट से कमा कर खा रहे हो वो कंटेंट मेरा है, ठीक है, ओरिजिनल उसका ओनर मैं ही हूं। तो अब हो सकता है गलती किससे नहीं हो सकता है, गलती एक दो तो मतलब हर एक इंसान से ही हो सकती है ना। अब रिसेंटली एक बात करें कि मैंने एक इंटरव्यू वीडियो अपलोड किया था एंड वहां पर एक भाई को मैंने इन्वाइट किया था जो कि YouTube पर काफी अच्छा अर्निंग कर रहे थे, वो भी सिर्फ कॉपी पेस्ट करके फेसलेस चैनल पर। अब मुझसे जो गलती हुई वो ये थी कि मैंने उनका चैनल का नाम जो है वो पूछना भूल गया। अब दोस्तों ये जो है मेरा लाइफ का पहला इंटरव्यू था, मैंने फर्स्ट टाइम किसी का इंटरव्यू लिया था, इससे पहले कभी भी मैंने इंटरव्यू नहीं लिया था, तो एक दो गलती तो हो ही सकती है। लेकिन फिर भी मैंने कोशिश किया कि जितना हो सके मतलब सब कुछ आपके सामने में लाया, कौन से कंटेंट पर वो वीडियो बनाते हैं, वो वीडियोस कैसे बनाते हैं, उनका पेमेंट प्रूफ, वो सब कुछ दोस्तों मैंने आपको दिया। लेकिन उसके बावजूद पेमेंट प्रूफ मतलब गूगल एडसेंस वाला भी प्रूफ दिया एंड उसके बाद YouTube स्टूडियो वाला भी प्रूफ दिया, दोनों प्रूफ आपको दिए। एंड इन सब चीजों को इग्नोर करके सिर्फ एक चीज पर फोकस करवाया गया कि चैनल का नाम मैंने नहीं बताया। हाँ, मैं मानता हूं कि चैनल का नाम मैं पूछना भूल गया था, लेकिन जो लोग कहते हैं कि मतलब कुछ कमेंट्स आ रहे हैं एंड कमेंट्स भी लेजिट नहीं है, ऐसा नहीं कि हाँ कोई इंसान कमेंट कर रहा है। कमेंट के आईडीज के नाम आपको पता है, F Z F Z F Z ऐसा एक आईडी है, ए बी सी डी ऐसा करके एक आईडी कमेंट कर रहा है। मतलब कि वो आईडीज सिर्फ कमेंट करने के लिए दोस्तों बनाई गई थी, मुझे कमेंट करने के लिए। एंड वही रीजन है कि मेरे अगेंस्ट ये सारी जो चीजें हैं वो चलाई जा रही है। कौन चला रहा है, कौन ये काम कर रहा है मुझे पता है, लेकिन मैं दोस्त चुप बैठने वाला नहीं हूं। अगर मैं औकात पे आ गया ना तो तुम्हारे चैनल का नाम लेकर भी मैं बात कर सकता हूं। ऐसा नहीं है मैं ऐसे चुपके से कमेंट करने वालों में से नहीं हूं। सो इस चीज को बिल्कुल ध्यान से देखो। एंड हाँ, जो गलती होता है दोस्तों वो एक दो गलती हर एक इंसान से होता है। मेरा लाइफ का पहला जो है मतलब इंटरव्यू था, सो हो सकता है कि मैंने वहां पर गलती कर दिया, उनका चैनल का नाम नहीं पूछा। लेकिन यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उनको फेक पकड़ के लाया था, किसी को पकड़ के लाया तो मैं प्रूफ नहीं दे पाता। उनका जो अर्निंग का प्रूफ है, उनका जो YouTube स्टूडियो का प्रूफ है, वो चीजें मैं नहीं कर पाता। एंड अगर मैं वो भी कर लेता तो क्या एक फेक चैनल का नाम उनसे नहीं बुलवा लेता? क्या इतनी मतलब YouTube पे फेसलेस चैनल की कमी है क्या? कितने सारे चैनल्स है, किसी भी एक वायरल चैनल का नाम उनसे बुलवा देता कि ये चैनल उनका है, आप क्या ही पता कर लेते कि वो चैनल उनका नहीं है, क्योंकि वो तो फेसलेस है। तो जो लोग यहां पर ये मतलब टारगेट कर रहे हैं, मेरे वीडियोस को टारगेट करके उल्टी सीधी कमेंट कर रहे हैं, उन कमेंट्स को देखकर बाकी सारे लोग भी सोच रहे हैं कि हाँ हो सकता है कि ये कोई स्कैम हो, ये कोई झूठा वीडियो हो। लेकिन दोस्त अगर ये ऐसा होता तो क्या मैं एक एक्स्ट्रा चैनल आपके लिए मतलब नहीं बना सोच ढूंढ पाता कि ये वाला चैनल वायरल चल रहा है, इसका नाम बता देना कि ये तुम्हारा है। किसी को क्या ही पता चलेगा? क्या आपको पता चलता कि वो चैनल उनका नहीं है? शायद कभी नहीं चलता। एंड अगर बाद में कभी चलता भी तब मैं उसको प्राइवेट कर देता। इसमें क्या है, मतलब मुझे इनिशियल व्यूज तो आ गए ना। तो ये चीज आप बिल्कुल माइंड जो मुझे फॉलो करते हैं, जो मेरे मतलब अच्छा अच्छे दोस्त हैं जो मेरे, उनसे यही बोलना चाहूंगा कि कुछ लोग जो मेरे अगेंस्ट है, आप प्लीज मेरे साथ रहो ताकि मैं उनको जवाब दे पाऊं। एंड मतलब इतना जल्दी इतना ज्यादा ग्रोथ, इतना ज्यादा व्यूज उन लोगों को हजम नहीं हो रहा है। अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, एक वीडियो देखकर पैसे अर्निंग करने वाला एक ऐप था जो कि फेक था। एंड मैंने वीडियो में वो बताया था, वीडियो के लास्ट में पहले आपको दिखाया कि देखिए ये लोग ऐसा ऐसा करते हैं, ये आपको ऐसे बोलेंगे कि ये वाला वीडियो देख लो, वो वाला वीडियो देख लो, इसके इतने पैसे मिलेंगे, बाद में जाकर वो आपको पैसे नहीं देंगे। तो ये बताने के लिए टाइम तो लगेगा ना, या मैं स्टार्टिंग ही ऐसे करूं, देखिए ये लोग आपको पैसे नहीं देंगे, वीडियो खत्म, तीन सेकंड का चार सेकंड का वीडियो होगा, क्या आपको पता चलेगा, नॉलेज मिलेगा कि इसमें क्या है क्या नहीं है, कौन सा टाइप की साइट्स की बात हो रही है। तो मैंने वो चीज क्लियर किया था कि ये लोग जो है वो पैसे नहीं देंगे, लास्ट में जाके वीडियो को आप देख सकते हो। लेकिन यहां पर सिचुएशन क्या कैसा करवाया गया कि मतलब इतना ज्यादा कमेंट करवाया गया कि fake website, fake website, fake website के लोगों ने मेरा वीडियो को देखा ही नहीं, कमेंट पढ़ के चले गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने नहीं बताया, मैंने भी बताया था।
उसी वीडियो में बताया था एंड में कि ये वेबसाइट जो है वो फेक है, इस पर आपको अर्निंग नहीं मिलेगी, इस पर आपको काम नहीं करना है, इस पर टाइम वेस्ट नहीं करना है। लेकिन कुछ लोगों ने जो है दोस्तों इसको इशू बनाया एंड मतलब स्टार्टिंग से ही कमेंट्स कर दिए एंड उसका रीजन है कि आज वो मेरा वीडियो डाउन है। एंड जिनको लगता है कि यहाँ पर हाँ मैं पहले सबसे पहले ये तो मान लेता हूँ कि हाँ मुझसे गलती हुई है, मुझे माफ कर दीजिए कि मैंने उनसे चैनल का नाम पूछना भूल गया था। तो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैंने फ्रॉड किया, मैंने आपको धोखा दिया, मैंने झूठ बोला। जी नहीं दोस्तों, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है। एंड कौन ये लोग हैं, कौन ये काम कर रहे हैं, मुझे सब पता है। सो ऐसा भी नहीं है कि मैं कुछ उनके अगेंस्ट एक्शन नहीं ले सकता, मैं जरूर लूंगा। एंड जब मैं लूंगा तो आप सब देखोगे, मैं चुपके से कमेंट नहीं करूंगा, मैं डायरेक्ट आकर बात करूंगा, उनके अगेंस्ट डायरेक्ट वीडियो बनाऊंगा। ये वाला जो वीडियो है ये इनडायरेक्ट वीडियो है, मैं डायरेक्ट नहीं बना रहा हूं। लेकिन अगर ये चीज बढ़ी तो मैं डायरेक्ट आऊंगा एंड विद प्रूफ। एंड हाँ, अगर आप में दम है तो आप अपने ओरिजिनल आईडी से आके कमेंट करो ना, जो आपके चैनल का नाम है उस नाम से आके कमेंट करो। मैं जब भी कमेंट करता हूं किसी भी चैनल पर कि अच्छा है बुरा है, मैं अपने खुद के चैनल से कमेंट करता हूं, ये गुमनाम आईडी बना के मैं कमेंट नहीं करता। तो कोशिश करो कि आप भी थोड़ा मर्द की तरह, थोड़ा इंसान की तरह रिएक्ट कर पाओ। ऐसे चुप चुप के कब तक वार करते रहोगे मेरे दोस्त। एंड हाँ, अगर आपको लगता है कि ये चीजें करने से मैं YouTube छोड़ दूंगा, मैं YouTube छोड़ के चला जाऊंगा, मैं डीमोटिवेट हो जाऊंगा, तो आप बिल्कुल गलत हो। अगर मुझे YouTube छोड़ना होता तो मैं आज से पांच साल पहले छोड़ चुका होता, जब मैं वीडियो पे वीडियो बना रहा था, वीडियो पे वीडियो बना रहा था, लेकिन एक भी वीडियो में एक हज़ार व्यूज तक नहीं आ रहे थे, मैं उस वक्त YouTube छोड़ देता। लेकिन आज आप मुझे YouTube नहीं छुड़वा सकते। आज मैं YouTube पर हूं, YouTube पर मैं रहूंगा। व्यूज आए ना आए, आप जितना भी मतलब डिमोटिवेट करने की कोशिश कर लो दोस्तों, मैं YouTube छोड़ के नहीं जाऊंगा। एंड यहां पर उन सबसे मैं ये भी कहना चाहूंगा कि अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं YouTube छोड़ दूंगा, आपका रास्ता क्लियर हो जाएगा, फिर आपके वीडियोस लोग देखेंगे, तो आप बिल्कुल गलत हो। मैं ये चीज करने वाला नहीं हूं दोस्तों। मेरे चैनल को बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, मेरे चैनल पर जो व्यूज आ रहे हैं उनको कम करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट यही करूंगा हाथ जोड़कर कि प्लीज मेरे साथ रहिए। कमेंट्स पढ़कर आप ये मत डिसाइड कीजिए कि वीडियो का कंटेंट क्या है, वीडियो में क्या बताया गया है। आप वीडियो देखिए, उसके बाद आपको जो लगता है आप वो बताइए कि हाँ इस वीडियो में गलत कुछ है या फिर सब सही ही है। आप खुद से डिसाइड कीजिए, क्योंकि कमेंट पढ़ने जाओगे, देखिए सेम वीडियो में भी, मतलब जो मैंने इंटरव्यू वाला वीडियो डाला था उसमें ऐसे भी कमेंट है कि बहुत हेल्पफुल वीडियो है, काफी अच्छा लगा, इस तरह के कमेंट्स भी हैं। लेकिन उन कमेंट्स को नीचे कर दिया जा रहा है क्योंकि जो गंदे कमेंट्स है उन पर लाइक्स बढ़ाया जा रहा है। जो इनके कुछ दोस्त होंगे या फिर इन्हीं के आईडीज होंगे वो आ आकर कमेंट्स को लाइक कर रहे हैं, तो मतलब इनके जो गंदे वाले कमेंट्स हैं उनको लाइक कर रहे हैं। अब गंदे जो YouTube का जो रूल है कि जब कोई कमेंट लाइक होता है तो वो कमेंट जो है वो ऊपर जाता है। तो सेम ये चीज उसका मतलब ये लोग उसका फायदा उठा रहे हैं, इनके कमेंट्स को ऊपर कर रहे हैं ताकि जो ओरिजिनल कमेंट है वो दिखे ही ना। आप स्टार्टिंग में ही अगर देखोगे कि आठ दस ऐसे कमेंट है कि अच्छा वीडियो नहीं है, घटिया है, ये है वो है, तो आप उस वीडियो को देखोगे नहीं। एंड दोस्तों यही चीज मेरे साथ हो रहा है, इसके मतलब यही रीजन है कि वीडियोस में इनिशियल व्यूज आने के बावजूद वीडियोस जो वो डाउन हो रहे हैं, क्योंकि उल्टे सीधे काफी ज्यादा कमेंट्स मुझे किए जा रहे हैं। लेकिन मेरे दोस्त कान खुलकर सुन लो, मैं जाने वाला नहीं हूं, मैं हार मानने वालों में से नहीं हूं, मैं लड़ूंगा। मैं आज मतलब पांच छह साल से लड़ते आ रहा हूं YouTube में, एंड अगर अब आज आपसे लड़ना हो तो मैं वो ही लड़ूंगा। मैं YouTube से लड़ा हूं, मैं YouTube से लड़के जीता हूं, आप तो बच्चा हो अभी, ठीक है, आपसे तो मैं लड़के जीत ही लूंगा, तो इसका टेंशन मुझे नहीं है। एंड आप अगर ये सोच रहे हो कि आप मुझे ये कमेंट करोगे मुझे बुरा लगेगा, जी नहीं, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। मैं क्या करूंगा, मैंने एक एक्स्ट्रा वीडियो बना लिया, आज मेरे दो वीडियोस आ गए, मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा इनकम हो गया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड हाँ, इनकम से मुझे याद आया, एक और चीज का अभी इश्यू बनाया जा रहा है मेरे कोर्सेज को लेकर, जो मैं आपको एनिमेशन कोर्स बनाना सिखा रहा हूं। दोस्तों कोर्स जो है मैंने एक साल से कोर्स बना रहा हूं। पहले मैंने Facebook का कोर्स बनाया एंड वहां पर आपको बहुत सारे नॉलेज दी, जिन्होंने वो कोर्स लिया उनको पता है, लेकिन फिर मैंने उस कोर्स को ड्रॉप कर दिया। इसका रीजन क्या है, मुझे आज भी व्हाट्सएप पर बहुत सारे मैसेज आते हैं कि वो वाला कोर्स हमें चाहिए, लेकिन मैं उनको नहीं देता वो कोर्स, क्योंकि वो कोर्स अभी अपडेटेड नहीं है। वो कोर्स पहले के लिए मतलब सही था, पिछले साल के लिए सही था, लेकिन इस साल वो कोर्स सही नहीं है। तो लेकिन उसका प्राइस भी ज्यादा है, उसका प्राइस था शायद तीन से चार हजार रुपए, लेकिन मैं फिर भी उसको नहीं दे रहा हूं क्योंकि वो अभी वैलिड नहीं है। तो मैं उस कोर्स को फिर से बनाऊंगा, फिर से उसको लाऊंगा, तब मैं उस कोर्स को दूंगा, लेकिन इस वक्त मैं नहीं दे रहा हूं। तो अगर मैं पैसे के पीछे ही दौड़ता तो मैं उस कोर्स को भी दे देता ना। Facebook का कोर्स मेरे पास ऑलरेडी पड़ा है, वीडियोस वहीं के पड़ा है, मतलब वहीं के वहीं पड़ा है, लेकिन मैं कोर्स को सेल नहीं कर रहा हूं। क्यों नहीं कर रहा हूं? क्योंकि वो अब अपडेटेड नहीं है। तो सेम दोस्तों, मैंने जब एनिमेशन कोर्स लॉन्च किया, आज से छह से सात महीने शायद हो चुके हैं अब इसको, तो तब दोस्तों मुझे मतलब कोई कमेंट नहीं आता, सब अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे थे। अब रिसेंटली मुझे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि तू पैसे के पीछे भाग रहा है, तू जो है मतलब लूट रहा है, ये इस तरह के जो कमेंट्स आ रहे हैं। अब दोस्तों अगर आप ये बताओ कि सबसे पहले तो एक साथ हर चीज नहीं होता। अगर मेरे कोर्स को रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होता, जो लोग अलग होते तो उनका कमेंट या तो पहले आता, मतलब कुछ दिन पहले आता या कुछ दिन बाद में आता, अभी नहीं आता। अभी जो है सब चीजों मतलब मैं जो भी कर रहा हूं अभी उनको बुरा लग रहा है। अब दोस्तों यहां पर इस बात को क्लियर कर लेते हैं कि अगर कोर्स के लिए मैं पैसे ले रहा हूं तो हाँ, हर कोई तो पैसे के लिए ही काम करता है ना। आप अगर काम करोगे तो आप भी तो पैसे के लिए ही काम कर रहे हो। जो लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि वो पैसे के लिए काम नहीं कर रहे हैं, वो YouTube पे ऐड नहीं लगाते क्या? उनके वीडियो में ऐड नहीं आते? क्यों बर्बाद कर रहे हो अपने ऑडियंस का टाइम? वहां पर आप एक काम करो, ऐड मत लगाओ, उनका जो है दो चार मिनट बच जाएंगे, वो वीडियो देख के निकल जाएंगे, क्योंकि आपको तो पैसे चाहिए नहीं। पैसे के पीछे दोस्तों सभी पड़े हैं एंड हाँ मैं भी हूं। जब दोस्तों आप स्कूल में थे, ट्यूशन में थे एंड जब आपसे फीस मांगा जाता था तो क्या कहते थे कि नहीं ये सर तो पैसे के पीछे है, इनके पास नहीं पड़ेंगे, क्या आप इस तरह से बोलते थे?
या फिर उनको एक फीस देते थे। अरे वो तो फीस हर महीने लेते थे, मैं तो एक बार लेता हूँ, वो भी सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको पूरा का पूरा चीज सिखाता हूँ, जिससे आप एक्चुअल में अर्निंग कर सकते हो, जिससे आप एक्चुअल में पैसे कमा सकते हो, लाखों की अर्निंग होगी। मैं आपको चैनल्स दिखाता हूं कि देखिए ये ये एनिमेशन चैनल्स हैं एंड इन चैनल्स का क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, ये चैनल्स किस तरह से वायरल जा रहे हैं। तो क्या आप वायरल नहीं जाओगे? क्या आपके साथ ये नहीं होगा? तो दोस्तों ये चीज है एंड यहां पर मेरे मतलब अभी मैं जो भी कर रहा हूं उस पर एक ना एक सिचुएशन क्रिएट किया जा रहा है एंड उस पर एक इशू बनाया जा रहा है। तो मैं जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे वीडियो पसंद करते हैं, उनसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज मेरे साथ रहिए, मेरे मतलब इस टाइम पे मेरे साथ आप जुड़े रहिए। एंड जो मेरे दुश्मन हैं उनसे तो यही मतलब कहना चाहूंगा, तेरे को जो करना है तो कर ले, तू मेरा कुछ नहीं उखाड़ पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों प्लीज़ मेरे साथ रहिए, आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you and आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.